हेलो मेरे प्यारे दोस्तों तो एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल वक्स बंडर में आज हम पढ़ेंगे गौपमेंट ये मार्केट प्लेस यानि जैम के बारे में तो हमारा ये टॉपिक उन सारे लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है जो रेल्वे में गुरूप बी एक जाम की तैयारी में लगे हुए हैं ये सारे 30 परसंट और 70 परसंट जो गुरूप बी के होने वाले हैं उसके त्रिश्चकों से बहुत इंपॉर्टेंट है तो आज का हमारा टॉपिक है गवर्मेंट ये मार्केट प्लेस यानि जैम जिसका जो में इंपॉर्टेंट थी वर्ड है वो है एफिसेंट टांस्पैरेंट एंड इंक्लूजीव तो आई शुरू करते हैं आज का हमारा पहला क्रेश्चन वाट इस दा फूल फॉर्म अफ Sun जम जैम का सुल फॉर्म क्या है तो जैम का फूल फॉर्म है गयावव्मेंट ये मार्केट प्लेस एक वैसी जगह जहां पर सरकारी संहान की हईक प्लेंच है कि जह सकते हैं कि जो समान वीकित विक्री होगी जहां पर स्में ट्रांस्पारुर clamp ही होगी है को कि के तरिके से प्ोर्कृर्मलेंट किया जाएग कुशन का सही अंसर लोगा ऊसांट है जो स Cheese आफ़ी है तो सही अंसर है परसांत कुमार स सुह परसांद कुमार नने जो है वो jam के current CEO है अब next question है the jam portal of government of India deals with अब जो government of India का jam portal है यानि government of e-market place है वो किस से deal करता है तो वो deal करता है public procurement मतलब जो भी public यानि जो भी सरकारी खईदारी होती है वो यहां से हो सकती है जैसे हमने देखा है कि रेल में बहुत सारी चीज़े जो है वो हर साल खईदनी पड़ती है चाहे वो fire extinguisher हो चाहे वो पेपर सो चाहे वो computer सो जो भी यूजर के समान हो उसको हम लोग आजकल देखते हैं कि जैम से ही खईदा जा रहा है अब बढ़ते हैं नेक्स्ट कुछिन की तरफ नेक्स्ट कुछिन है government e-market place यानि जैम वाज 2016 में अगस्त 2016 में इंट्रियूस किया गया था यानि अस्तित्तों में आया था अब हम देख लेते हैं जैम जो है गवर्मेंटी marketplace जो है वो इंडियन गवर्मेंट द्वारा अगस्त 2016 में आया था और जो जैम पोटल है वो डील करता है procurement से related खईदारी से related चीजों को deal करता है और यह क्या है एक end to end online marketplace है जहां पर यह facility देता है online procurement को मतलब आप online procurement कर सकते हैं सारे common use जो भी common use के good and services है उनका आप online procurement कर सकते हैं ऐसी फैसिलिटी जैम द्वारा दी जाती है और यह है इट इसनल पॉब्लिक प्रोक्यूर्मेंट पॉर्टल देट आफस इन-टू-इन सॉलुशन पर आल देख सकते हैं यहां पर जो भी पॉब्लिक अफिसेस है यानि गर्मेंट के ओफिसेस या मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट है या फिर पॉब्लिक अड़र्टेकिंग है या फिर ऑटनोमेस बॉड़ी है या फिर सेंट्रल की अपिक्स बॉड़ी है उन सब में हम जैम का यूज करके मैट्रियल प्रोक्यूर्मेंट कर सकते हैं ओनलाइन तो यह जैम के कुछ इंपॉर्टेंट्स है जिसको जिसके जरी जैम को लाया गया है अब बढ़ते हैं नेक्स्ट कुछिन की तरफ वाट आर दो अब्जेक्टिव ऑफ गौवर्मेंट इमार्केट प्लेस तो अबने हमन क्रियेक्ट एन ओपेन ट्रांस्पैरेंट प्रोक्यूर्मेंट प्लेटफरं फर गौवर्मेंट बायर्स इन क्वोश्चिन पुच्छा गया है फैनल च्रान्सपैरिक्टिव ऑफ गौवर्मेंट प्लेटी क्लेक्वर्म नविष से दौन gli gen, what is the limit of Jam, तो jam की खachsenरी में क्या क्या लिमिट है, तो जो डायत परचेजिंग हैं, वो 25000 तक आप डायरेट परचेजिंग कर सकते हैं, 25,000 से लेके 5 तक 5 लाग तक में आपको compare करना पड़ेगा बायर्स के बीच में और उसके उपर के value में आपको b.tender करना पड़ेगा तब आप jam में कर सकते हैं खरिदारी नेक्स्ट है on what amount EPBG and EMD is applicable तो जो electronic performance bond guarantee होता है और earnest money deposit होता है वो किस किस के case में applicable होता है तो if the estimated bid जो है वो value up to 5 लाख होगा तो उस case में EPBG यानि electronic public bank guarantee जो है वो applicable होगा और जो पांच लाख से उपर तक में होगा उसके EMD applicable होगा और इस case में जो होता है दोनों public यानि product और service दोनों ही case में EMD और EPBG applicable होगा next है what does CRAC stand for? CRAC का मतलब क्या है तो यह है consignee receipt and acceptance certificate जब भी कोई material consignee को मिलेगा तो अगर वो accept करता है तो उसे receipt दिया जाता है जिसको CRAC कहते हैं यानि consignee receipt and acceptance certificate CRAC next है direct buying can be adapted for the purchase order in the range तो जो भी डारेक्ट जो भी डारेक्ट पर्चेजिंग होती है यानि direct buying होती है उसका range होता है वो 25,000 तक होता है इसका सही अंसर होगा 0-25,000 next है mandatory price comparison amongst three seller can be adapted for purchase order in the range तो जो भी रेंज 25,000 से लेके पांच लाग तक होता है तो उसके इसमें 25,000 से लेके फाइव लाग तक है next question है who can reject the consignment अब consignment को कौन reject कर सकता है तो इसका answer यहां पर यह गलत printed हुआ है इसका सही answer होगा consignee consignee होता है वह किसी भी consignment को reject करने के लिए responsible होता है तो इस question का यहां पर सही answer आप लोग करने consignee होगा अब बढ़ते हैं next question की तरफ the ministry department self project their annual procurement plan of goods and service on jam portal within तो जो भी प्लान और procurement प्लान सर्फ करना है उसको jam में 30 दिनों के अज़र मतब बजट अप्रूबल होने के 30 दिनों तक आप कर सकते हैं तक में कोई भी बीड या टेंडर करने की या quotation करने की जुरत नहीं है competent authority अगर certificate देते हैं तुस account amount तक का direct purchasing हो सकता है तो इसका सही answer क्या होगा तो इसका सही answer होगा 25,000 तो आज का next और last question है की पर्चेजिंग अप गूड्स विदाउट इन्वाइटिंग कोटेशन और बीड्स ऑन दा बेसिस ऑफा सर्टिपिकेट टूबी रिकॉडड़ेड बाई दा कंपिटेंट ऑथरिटी अप्टू दा सटन हाज बिन गिवेन इन जनरल फाइनांस रूल अंडर तो question बोला गया है कि जो डारेक्ट पर्चेजिंग होती है जिसमें किसी भी बीड या टेंडर या फिर कोई भी बीडिंग करने की जुरत नहीं पड़ती तो उस case में क्या होता है हम डारेक्ट पर्चेजिंग कर सकते हैं तो उसका जो value है up to 25,000 तक हम लोग डारेक्ट रूल आता है जैनरल फाइनेंस रूल 154 जैनरल फाइनेंस रूल 154 के अंडर में यह रूल में कहा गया है यह बात तो थैंक्यू दोस्तों चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और पाईए हमारा लेटेस्ट अपडेट थैंक्यू